महाराष्ट्रातील घडामोडींसाठी स्वानंद न्यूजला सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉनवर क्लिक करा.
Ulhasnagar महापालिकेत विशेष महासभा बोलविण्यात आली. या महासभेत भाजप नगरसेवक राजेश वधारिया यांनी सुरुवातीला अनधिकृत बांधकाम व्याजदर माफ करण्याचा प्रस्ताव आणला होता आणि तो बहुमताने पासही झाला होता. परंतु आता भाजप, शिवसेना आणि राष्ट्रवादीमध्ये श्रेयवादाची लढाई निर्माण झाली असून शिवसेना आणि राष्ट्रवादीने पुन्हा हा प्रस्ताव आणून क्रेडिट घेण्याचं काम करत असल्याचा आरोप नगरसेवक राजेश वधारिया यांनी केला आहे.
आज एक विशेष महासभा बुलाई गई थी। शिवसेना के चार स्थायी समिति के सदस्यों ने पत्र देकर महापौर को ये विशेष सभा बुलाई थी। इसमें विषय ऐसा था कि जो तीन गुना पेनल्टी इलीगल कंस्ट्रक्शन को लगाई जा रही है उसके बारे में था। ये विषय पहले ही मैंने 16 मार्च 2022 को जो विशेष महासभा बजट के लिए हुई थी उसमें मैंने ये मुद्दा उपस्थित किया था। महापौर को मैंने प्रस्ताव भी दिया था, पत्र भी दिया था कि गवर्नमेंट ने 8 जनवरी 2017 को महाराष्ट्र ऑर्डिनेंस नंबर 3 ऑफ 2017 एक ऑर्डिनेंस लाके महाराष्ट्र म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के सेक्शन 267 ए वन डी में एक तब्दीली की थी, एक अमेंडमेंट की थी। वो अमेंडमेंट ऐसी थी जिसमें उन्होंने Ulhasnagar महानगर पालिकाओं को और साथ में सभी महानगर पालिकाओं को ये अधिकार दिया था कि अपनी एरिया में वो जितने भी इलीगल कंस्ट्रक्शंस हैं उसके ऊपर पेनल्टी जो टैक्स में लगती है, जो पहले दो पट थी, वो निर्धारित करे तो कितनी लगनी चाहिए। तो मैंने प्रस्ताव दिया था कि ये जो पेनल्टी है 200% जो बहुत है, तो इसके लिए मैंने प्रस्ताव दिया था कि ये 0.10% मतलब 10% ओनली ये लगनी चाहिए और मेरा प्रस्ताव जो है वो सर्वसम्मति से पास हो गया। लेकिन उसके बाद क्रेडिट लेने की एक होड़ लग गई। सेना ने के तरफ से ये लेटर दिया गया, विशेष महासभा बुलाई गई और यूटीए के तरफ से कालानी महल में एक मीटिंग रखी गई और उन्होंने कहा कि कल्याण बदलापुर रोड में जो दुकानदारों को पेनल्टी लग रही है उसका हम विरोध करते हैं। विरोध कहीं पे बैठ के या एक पत्र देके नहीं होता है, उसको महासभा में लाना पड़ता है, उसके लिए कंसेंसस बनाना पड़ता है, जो कि मैंने पहले ही बजट के समय पे कर दिया था। अभी ये मेरे किए हुए कार्य की क्रेडिट लेने की नाकाम कोशिश कर रहे हैं, शिवसेना पार्टी हो या यूटीए टीओके हो। ये पहले ही प्रस्ताव पास हो चुका है, अभी इन्होंने फिर से एक प्रस्ताव महासभा में आज लाया। मेरे प्रस्ताव में टेन परसेंट की पेनल्टी मैंने बताई गई थी, अभी इन्होंने उससे कुछ बढ़ा के पेनल्टी रखी है, जैसे कि घर गुत्ती के लिए 600 स्क्वायर फीट तक कोई पेनल्टी नहीं रखी है, 601 से 1000 तक जनरल टैक्स में 25% की पेनल्टी रखी है और 1001 स्क्वायर फीट के ऊपर के मकानों में जनरल टैक्स पर 50% की, 50% की पेनल्टी रखी गई है। दुकानों और इंडस्ट्रियल के लिए 1000 फुट तक 25% की पेनल्टी रखी गई है और 1001 फुट के ऊपर तक जो पेनल्टी है, 1001 फुट से ऊपर जो भी दुकान या इंडस्ट्रियल वाले हैं उनको 50% जनरल टैक्स में पेनल्टी रखी गई है। हालांकि मेरा जो पहले वाला प्रस्ताव था वो इससे बहुत कम था और बहुत कम पेनल्टी में काम होता था। अभी मेरे से, मेरे रेजोल्यूशन से ज़्यादा की ये पेनल्टी लगा रहे हैं और क्रेडिट करके एक गंदी राजनीति की कोशिश कर रहे हैं।
तो अभी क्या लगता है सर आपको आने वाले इसमें कब से लागू होएगा और इससे लोगों को फायदा होगा?
देखिए, ये रेजोल्यूशन जो पास हुआ है वो 1 अप्रैल 2022 से लागू हो जाएगा और आने वाले समय में बगैर पेनल्टी के, मतलब नॉमिनल पेनल्टी के आपको बिल मिलेंगे।
आज के महासभा में भारतीय जनता पार्टी के स्थायी समिति के सात सदस्यों ने कमर्शियल पानी के बिलों पर अभय योजना लगाने की मांग की थी और जिसे माननीय महापौर जी ने आज पटल पर रखा था। इस विषय पर चर्चा करते हुए हम सभी ने सर्वसम्मति से इस विषय को पास किया। हमने यह बताया कि लास्ट ईयर भी पानी के कमर्शियल बिलों पर अभय योजना लगी थी, परंतु यह जो लोगों की आर्थिक स्थिति ठीक न होने की वजह से, कोरोना काल दो वर्ष होने की वजह से जिस प्रकार टैक्स लोग नहीं भर रहे थे और उसी प्रकार पानी के जो बड़े-बड़े बिल थे, पाँच लाख, दस लाख, पंद्रह लाख, कमर्शियल बिलों पर ब्याज पे ब्याज लगा हुआ, कई लोग कोर्ट में गए हुए हैं और कई लोग अपना कोर्ट में डिपॉजिट भरकर आज केस लड़ रहे हैं, तो ये करोड़ों रुपए बकाया है। माननीय आयुक्त जी ने कहा कि लास्ट ईयर भी यह अभय योजना लगाई थी लेकिन रिस्पांस नहीं मिला। उसी प्रकार हमने टैक्स पर भी लास्ट ईयर अभय योजना लगाई थी। इस वक्त जब हमने यह अभय योजना टैक्स की महासभा में सर्वसम्मति से पास की तो माननीय आयुक्त जी ने यह शासन को भेजा था प्रस्ताव रद्द करने के लिए, लेकिन शासन ने उसे मान्यता दी और आज सभी खुश हैं, टैक्स डिपार्टमेंट हो या माननीय आयुक्त जी, क्योंकि हमारा जो सौ करोड़ का टैक्स का टारगेट है वो इकतीस मार्च तक पूरा हो रहा है।
आज भी पाँच करोड़ से ज़्यादा की टैक्स आई है, तो आने वाले तीस और इकतीस तारीख में भी पंद्रह करोड़ तक टैक्स आ सकती है। तो उसी प्रकार हमने माननीय आयुक्त जी से निवेदन किया और इस विषय को लेके आए हैं कि पानी के कमर्शियल बिलों पर भी अगर पंद्रह दिन की अभय योजना लगेगी तो सभी लोग जो तकलीफ में हैं, कोर्ट में चक्कर काट रहे हैं और जिनके कई लोगों के कनेक्शन कटे हुए हैं, वह पैसे कारपोरेशन को मिल जाएंगे। इसके लिए हमने आज सर्वसमिति से एक अप्रैल से पंद्रह अप्रैल तक यह अभय योजना लगाने के लिए ठराव पास किया है। मुझे पूर्ण यकीन है कि माननीय आयुक्त जी कल तीस और इकतीस तारीख को इसे मान्यता देंगे ठराव जाने के बाद, और एक अप्रैल से यह अभय योजना लगेगी। मैं शहरवासियों को भी आपके चैनल के माध्यम से निवेदन करूंगा कि यह अभय योजना एक अप्रैल से पंद्रह अप्रैल तक लगती है, तो आप पानी के बिल या जो कोर्ट में आपके केस पेंडिंग है वो सभी पानी के बिल भर करके और यह जो आपको एक मौका मिल रहा है उसका पूरा पूरा लाभ लें।
Akash Sahane, swanand media, Ulhasnagar.
Shri Panchmukhi Hanuman Jyotishyalaya. Hanuman उपासक Pandit Shri Vishwanath Bhatt Guruji, South Indian famous astrologer. बहुत ज्योतिषी के पास जाकर भी आप निराशा है? एक बार भगवान पर विश्वास रखकर मिलिए, एक मुलाकात आपका तकदीर बदल देगा। आपका हस्तरेखा, जन्म कुंडली, फेस रीडिंग से आपका जीवन का पूरा भविष्य बताते हैं। शिक्षण, नौकरी, कर्ज मुक्ति, राजकारण, शत्रु पीड़ा, सास बहू में त्रास, स्त्री पुरुष प्रेम, प्रेम भंग, पति पत्नी समस्या, कोर्ट कचेरी, धन संपत्ति, विदेश यात्रा, बिजनेस, शारीरिक और मानसिक चिंता, संतान सुख, आपका जीवन का ए टू जेड समस्याओं के लिए तुरंत मार्गदर्शन मिलेगा। गुरुजी के पास विश्वास रखकर आइए, हंड्रेड परसेंट संपूर्ण मार्गदर्शन मिलेगा। आपका हर एक समस्याओं को गुप्त रखा जाएगा। गुरुजी को आज ही अवश्य मिलिए। श्री पंचमुखी हनुमान कृपा से तुरंत निवारण किया जाएगा। पंडित जी हिंदी, मराठी, कन्नड़ से भविष्य बताते हैं। पता Sai paradise building, shop number पाँच, रुचिरा ज्वेलर्स के बाजू में, गुप्ते रोड, रेलवे स्टेशन के पास, Dombivli west, Mumbai. Phone number nine double six three two nine six five double six.